प्यारे रसगुल्लो, यहाँ पे कक्षा आपका चौथी का विषय अंग्रेजी एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका देखिए पूरा का पूरा आपका यहाँ पे बुक आ चुका है। तो आपका जो नई पुस्तक आई है 2023-24 के लिए, तो आज के इस वीडियो में आपको सभी देखिए इस पुस्तक का आपको सॉल्यूशन देने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपका सबसे पहले आता है लेसन फर्स्ट, और लेसन फर्स्ट का नाम है आपका राजू सालू एंड कालू। तो चलिए इस आपके लेसन के सभी क्वेश्चन के आंसर देंगे। आपको ऐसा ही चित्र आपके एट ग्रेड बुक पर देखने को मिला होगा। जो आपका देखिए सबसे पहला क्वेश्चन जो आपका आता है ना, तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपका इसमें लिखी लिखा है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी choose the correct option and write, सही विकल्प चुनकर लिखना है। पहला क्वेश्चन लिखा है the name of the dog is, यानी यहाँ पे जो कुत्ते का आपका नाम क्या था, लालू था, कालू, पीलू या फिर आपका ढोलू। तो देखिए आपका जो राइट आंसर है ना बच्चों, यहाँ पे आपका कालू हो जाएगा। तो कर लीजिए प्यारे रसगुल्ले। इसके बाद देखिए दूसरा question, who says I have a wall, तो आपको यहाँ पे जो आंसर करना है देखिए, तो मेरे पास एक वॉल है किसने कहा था, तो आपको बताना है। देखिए क्या कालू ने कहा, सालू ने कहा या फिर राजू या फिर आपका मालू ने। तो देखिए अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो आपको यहाँ पे जो आंसर लगाना है आपको सालू कर देना है, ठीक है। चलिए कर लीजिए। इसके बाद देखिए आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है, यहाँ पे आता है very short answer type question. यहाँ पे आपको देखिए answer the following question in the one word, यानी इनके उत्तर एक या दो वाक्यों में लिखना है। क्वेश्चन आपका जो तीसरा दिया है who is Raju, Raju कौन था, तो आंसर देना है आपको। देखिए Raju is a Salu's elder brother, यानी सालू का आपका बड़ा भाई था। इसके बाद आपका देखिए क्वेश्चन आपका चौथा आता है। चौथे क्वेश्चन लिखा है who like likes water, यानी जो आपका जो है ना पानी को कौन पसंद करता है, तो आपको यहाँ पे इसका आंसर देना है। देखिए यहाँ पे आप आंसर दे दीजिएगा। देखिए कालू लाइक वाटर्स, यानी कालू यहाँ पे पानी को पसंद करता है। तो हमने देखिए यहाँ पे जो आपके क्वेश्चन है ना, तो आपको हमने दे दिया। इसके बाद चलते हैं आपका यहाँ पे क्वेश्चन पाँचवें पर। तो क्वेश्चन पाँचवा आपका लिखा है what is the small area of water called, तो देखिए आपका जहाँ पे थोड़ा सा पानी भरा होता है उसे क्या कहते हैं, तो जहाँ पे आपका थो-, थोड़ा सा देखिए small area of water called pond, यानी आपका यहाँ पे तालाब कहलाता है। इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका छठा आता है with whom do they go to nearby pond, तो यहाँ पे पास के तालाब पर कौन गया था, तो आपको बताना है। देखिए they go to nearby pond with their uncle, यानी अंकल के साथ देखिए वो सभी गए थे। इसके बाद क्वेश्चन आपका आता है सातवां। क्वेश्चन सातवां लिखा है निम्नलिखित प्रश्नों के आपको देखिए उत्तर एक या दो वाक्यों में देना है। क्वेश्चन सातवां देखिए यहाँ पे लिखा है what do they do in water, यानी पानी में वो क्या कर रहे थे, तो Raju and Salu play in the water, यानी पानी में खेल रहे थे। इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका आठवां आता है write the two rhyming words each words, यानी आपको दो राइमिंग वर्ड, देखिए आपका जो राइमिंग वर्ड होता है ना, जैसे आपका हिंदी में होता है उधर इधर उधर होता है कि नहीं होता है, यहाँ वहाँ होता है, उसी प्रकार अंग्रेजी में भी होता है। जैसे देखिए जैसे काल, वाल, है ना, सेम सेम टाइप आपका यहाँ पे साउंड करता है। तो इसी प्रकार देखिए यहाँ पे आपका यहाँ पे क्या लिखा है, तो टॉल लिखा है। तो टॉल का आपका देखिए, टॉल का आपका वॉल भी आपका सेम साउंड करेगा, कॉल तो करेगा ही, और फन का क्या करेगा, फन का आपका रन, और यहाँ पे आपका फन, और इसी प्रकार आपका यहाँ पे सभी आपके वर्ड लिख सकते हैं। इसके बाद देखिए आपका नवा क्वेश्चन आता है, यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है make four sentence from the following table in write. अब देखिए यहाँ पे किट्टू नाम है, सालू, राहुल नाम है, गोलू और प्रीति। तो ये पसंद क्या करते हैं, to read, to milk, to run या फिर आपका किट्टू। तो आपको इससे वाक्य कैसे बनाना है, पहले तो आप यहाँ पे किट्टू लीजिए और किट्टू के बाद आप यहाँ पे लाइक जोड़ दीजिए, किट्टू लाइक टू रीड आपका पहला हो जाएगा। दूसरा राहुल के साथ आपको यहाँ पे लाइक जोड़ना है तो राहुल लाइक मिल्क हो जाएगा। इसके बाद गोलू लाइक्स टू रन और प्रीति लाइक्स किट्टू। तो आपको सिंपल तरीके से यहाँ पे आपका पहले Kittu likes a to read, Rahul likes milk, अब देखिए गोलू लाइक्स आ टू रन, और चौथा आपका देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा प्रीति लाइक्स किट्टू। तो चलिए आंसर कर लीजिए। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे आपका क्वेश्चन आपका आता है दसवां। तो इसमें क्या लिखा है, rewrite following sentence using constructed from it's a wall. तो देखिए इज़ अ वॉल, यह एक वॉल है, तो आपको इसमें बना-, बताना है। देखिए it is fun, it is ball और इट इज़ वाटर. तो आपको यहाँ पे इट इज़ का प्रयोग करके आपको यहाँ पे सेंटेंस बनाना था। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चन। अब लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चन बच्चों कैसे लिखना है, तो लिखना है answer the following question three and five sentence. तो तीन से पाँच वाक्यों में उत्तर लिखना है। Write about your best friend, तो बेस्ट फ्रेंड के बारे में लिखना है। तो दिस इज, देखिए आपके फ्रेंड का नाम क्या है, तो दिस इज राम, तो यह राम है। ही लाइक्स फ्रूट, देखिए आपको कोई आप फल का नाम लिख दीजिए, तो यहाँ पे आपको मैंगो लिख देना है। ही लाइक्स, अब सब्जी का नाम लिखना है, तो उसको क्या कौन सब्जी पसंद है, तो टोमेटो पसंद है, या फिर आप यहाँ पे कैबेज यानी आपका पत्ता गोभी लिख दीजिए, या फिर आप जो भी पसंद हो यहाँ पे आप लिख सकते हैं, टोमेटो हो, पोटैटो हो। और ही लाइक्स टू एक्शन देना है, तो आपको देखिए उसे कूदना पसंद है। ही लाइक्स कलर, देखिए तो उसे कौन सा कलर पसंद है, रेड कलर। तो यहाँ पे आप आंसर कर लीजिए। और इसके बाद जो क्वेश्चन आपका आता है देखिए यहाँ पे आपको ये आंसर भी आपको यहाँ पे इस प्रकार से डायरेक्टली आपको यहाँ पे कर सकते हैं, तो कर लीजिएगा। और इसके बाद देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आपका बारहवां आता है, लास्ट क्वेश्चन है, ask your classmate fruit in game they like write them in the table. अब देखिए यहाँ पे कुछ आपके नाम है, राम है तो राम को देखिए आपका यहाँ पे फ्रूट मैंगो, और गेम कौन सा पसंद है, क्रिकेट। मोहन है उसे बनाना पसंद है फल में, और कबड्डी खेलना पसंद है। श्याम है पपाया यानी पपीता फ्रूट हो गया, और क्रिकेट उसे देखिए गेम पसंद है। सरिता आपका एक लड़की का नाम है, मैंगो खाती है, ठीक है, और कबड्डी भी उसे पसंद है। सीता को क्या है, पपाया यानी पपीता, और फुटबॉल वो खेलती है। और यहाँ पे इस प्रकार से देखिए लेसन फर्स्ट कंप्लीट होता है।
और अब चलते हैं लेसन टू। तो लेसन टू में देखिए बच्चों, द मून है एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका के अंतर्गत यहाँ पे जो आपका नई पुस्तक आई है, तो इस वीडियो को चलिए आंसर देखते हैं। देखिए आपको बहुत ही प्यारा आपको यहाँ पे एक चंदा मामा दिखे हैं, तो प्यारे रसगुल्लो चलिए यहाँ पे इनके आंसर देखते हैं। सबसे आपका जो पहला क्वेश्चन आता है ना, तो यहाँ पे मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन आते हैं, तो आपको सही विकल्प चुनकर लिखना है। पहला लिखा है देखिए, the moon dash dash look like a ball. तो देखिए सीधी सी बात है, कौन? मून दिखता है। मून एक आपके गेंद के समान दिखाई देता है, सन भी दिखाई देता है, लेकिन पार्ट तो किसका है? मून का है। अर्थ भी देखिए आपका यहाँ पे गोला दिखाई देता है एक बॉल के जैसे, लेकिन पार्ट जो आपका है स्टार्स भी दिखते हैं, तारे, लेकिन आपको यहाँ पे पार्ट के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे द मून आंसर करना है। इसके बाद देखिए moon has grow bigger and round round like a N O, ठीक है, ओ आप यहाँ पे कर दीजिए, तो आपका जो है यहाँ पे जो मून है तो अब जब घूमता है तो आपका ओ के समान दिखाई देता है। तो आपको देखिए आपको यहाँ पे प्रयोग करना है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे दा का यूज करना है। आर्टिकल देखिए ए एन दा लिखा है, तो आपको यहाँ पे दा आंसर लिख देना है। इसके बाद देखिए आपका जो तीसरा क्वेश्चन दिया गया है, answer the following question one and two word. अब देखिए यहाँ पे जो आपको आंसर लिखना है ना, तो आपको write the rhyming word for book. तो आपको देखिए बहुत सिंपल सा आंसर करना है। तो आपको राइमिंग वर्ड में देखिए आपका मून हो जाएगा, बून और noon, soon, air, hair, fair और fair, look, book, hook, took, round, sound, bound, pound, low, so, row और वो। आपको यहाँ पे ये आंसर कर देने हैं। इसके बाद चौथा देखिए आपका लिखा है राइट द अपोजिट वर्ड. तो स्मॉल यानी आपका छोटा होता है, छोटा का जो अपोजिट वर्ड होगा यहाँ पे आपका हो जाएगा बिग। तो आंसर कर दीजिए यहाँ पे अपोजिट ऑफ स्मॉल is, ये हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए पांचवा, write the name of a river. यहाँ पे आपके नदियों के नाम लिखना है, the Ganga, the Yamuna, the Narmada, the Kaveri. तो आपका देखिए पेज आपका यहाँ पे ग्यारहवा कंप्लीट होता है। इसके बाद क्वेश्चन आपका छठा आता है, what looks like a lamp in the air. तो आपको बताना है एक लैम्प के हवा में आपका लैम्प, लैम्प के समान क्या दिखाई देता है, जलता है। तो देखिए मून, तो मून आपको देखिए यहाँ पे हवा में क्या है, एक यहाँ पे चिमनी के प्रकार से आपके यहाँ पे हवा में दिखाई देता है ऊपर। और आपको शॉर्ट आंसर देखिए लिखना है यहाँ पे एक या दो सेंटेंस में। तो चलिए बच्चों आपको यहाँ पे बताते हैं व्हाट इज़ दिस. तो देखिए आप देख सकते हैं पे आप क्या है, आपका ये ताजमहल है। तो ताजमहल कहाँ है, आपका आगरा में है। तो यहाँ पे शाहजहाँ ने इसे बनवाया था, तो इसको आपको आंसर लिख देना है। देखिए this is a Taj Mahal. और इसके बाद देखिए आठवां question, where does the moon shine. तो देखिए यहाँ पे जो आपका मून है कहाँ पे चमकता है, तो देखिए अप there, तो आपको यहाँ पे पृथ्वी से ऊपर आपका दिखाई देता है, ठीक है, ऊपर की ओर, आसमान की ओर। इसके बाद देखिए यहाँ पे हो गया क्वेश्चन देखिए नौ number, rearrange the jumble letter form a word. देखिए आपका जी आई बी लिखा है, तो आपको इसके जंबल वर्ड आपको रीअरेंज करना है, तो आपको वी आई जी कर दीजिए, बिग बन जाएगा। बी ओ डब्ल्यू आपका देखिए ऐसे ही लिख दिया है, आपको इसे दोहरा कर लिखना है, आपका वी ओ डब्ल्यू करेंगे तो वो हो जाएगा। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे आता है दसवां, write the name of the two holy books. Holy मतलब क्या होता है आपका धार्मिक ग्रंथों का नाम। तो पहला देखिए आपका द गीता है, दूसरा आपका है द रामायण। इसके बाद आपका देखिए क्वेश्चन आपका ग्यारहवा आता है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। तो देखिए तीन से पाँच वाक्यों में लिखना है, make a few sentence from the table, write then space. आपको देखिए अगर मैं इनके आंसर की बात करूँ ना तो आपको यहाँ पे तीन वाक्य कैसे बनाना है। पहला लिखा है द मून, तो देखिए the moon looks like a in the आपका एयर। तो यहाँ पे आपको सभी आपको जोड़ कर बनाना है, तो कुछ मत करिएगा, सीधा सीधा पूरा आपको लिखना है। द सन वाला आपको यहाँ यहाँ से यहाँ तक लिखना है और इसका लाइन यहाँ तक और इसका यहाँ तक। अब देखिए इसी प्रकार से आंसर भी आपका लिखा होगा, तो इसे देखेंगे तो आपका ये लिखा है, देखिए the Taj Mahal is a made of white marble, the sun is the shining in the sky. तो आपको देखिए यहाँ पे उसी प्रकार से आंसर करना है। और the full moon look like O, यानी आपका जो पूरा चंद्रमा है एक ओ के समान के दिखाई देता है। The star shine at night in the sky, आपको यहाँ पे ये कर देना है। और इसके बाद देखिए आपका भी क्वेश्चन आपका बार बार आता है, लिखा है write the four lines the poem the moon. The moon के बारे में आपको चार आपको यहाँ पे पोएम लिखना है। तो ओह देखिए आपका लिखा है ना, तो लुक एट द मून. और इसके बाद देखिए यहाँ पे सी से बना तो sea is shining up there, और ओ से मदर सी लुक्स। तो आपको देखिए इस प्रकार से आंसर करना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे लेसन टू समाप्त होता है। अब चलते हैं lesson three Appu and Annu. तो यहाँ पे देखिए एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका के अंतर्गत वर्ष 2023 का आपका जो नया बुक आया है, तो प्यारे रसगुल्लो, चलिए यहाँ पे इस पार्ट का आंसर देखते हैं। तो देखिए आपको बच्चों यहाँ पे प्यारा प्यारा आपको यहाँ पे एक अप्पू यानी हाथी दिखाई देता है, छाता आपका लिया हुआ है। तो चलिए, और यहाँ पे एक अन्नू नाम की यहाँ पे चींटी भी है। तो यहाँ पे इसी के अंतर्गत चलिए सभी क्वेश्चन के आंसर देखते हैं। सबसे पहला देखिए आपका जो क्वेश्चन है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, तो इसे आप देखेंगे यानी आपको सही विकल्प चुनकर लिखना है। क्वेश्चन लिखा है Appu what for the market, यानी अप्पू जो हाथी था ना, तो यहाँ पे मार्केट से क्या खरीदा, एप्पल, ऑरेंज, ग्रेप्स या फिर गुआवा। तो आपको यहाँ पे जो आंसर करना है ऑरेंज कर देना है। इसके बाद second question Annu was dash dash meeting Appu in the market. तो यहाँ पे आपको जो आंसर करना है ना, तो अनु वाज जो आपका देखिए यहाँ पे क्या थी, अनु वाज मीटिंग अप्पू, जब हाथी से मिली तो अप्पू से मिली तो बहुत खुश थी, ठीक है। एंग्री यानी तो आप गुस्सा होता है, अनहैप्पी यानी आपका दुखी होता है, सैड यानी अभी आपका दुखी होता है, तो हैप्पी थी भैया। इसके बाद देखिए आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पे देखिए अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे वेरी शॉर्ट आंसर। तो आपको यहाँ पे देखिए वन एंड टू वर्ड में इनका आंसर करना है। Who did the elephant meet, तो एलिफेंट से कौन यहाँ पे मिला था, तो ही मीट एन आंट, यानी आपका देखिए चींटी से। और इसके बाद write the opposite word happy, happy यानी खुशी होता है, तो इसका अपोजिट हो जाएगा अनहैप्पी हो जाएगा, यानी दुखी। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका आता है पांचवा, rearrange the letter form a new word. अब देखिए एन पी ई लिखा है, रीअरेंज करेंगे नहीं, आपको पी पहले लिखना है, इसके बाद आपको ई करना है, फिर आपका एन, तो आपका पेन बन जाएगा। क्वेश्चन छः में मेक टू न्यू वर्ड, अब दो आपको नया शब्द बनाना है, प्रीफिक्स यानी आपका देखिए प्रत्यय का आपका यहाँ पे देखिए प्रीफिक्स यानी आपका उपसर्ग होता है, है ना, हिंदी में अगर बोलते तो उपसर्ग कहते हैं, और सुफिक्स यानी आपका प्रत्यय होता है। तो प्रीफिक्स देखिए आपके आगे जोड़ना है इसमें, तो एवल का लिखिए आपको अन लगा देना है इसमें, यू एन लगा देंगे तो अनेबल बन जाएगा, और इजी के सामने आप यहाँ पे पहले यू एन लगा देंगे तो अन इजी बन जाएगा। इसके बाद देखिए शॉर्ट आंसर क्वेश्चन आता है, एक से दो वाक्यों में आंसर लिखना है। क्वेश्चन सातवां, what is the name of the elephant, तो यहाँ पे एलिफेंट का नाम क्या था, तो आप जानते हैं उसका नाम था अप्पू। आंसर कर दीजिए। क्वेश्चन देखिए आठवां आपका लिखा है, who was going to the market, तो यहाँ पे देखिए Appu was going to the market, आपको यहाँ पे आंसर करना है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन जो आपका आता है नौ number, when do we use an umbrella, तो इसका अगर मैं आंसर की बात करूँ तो we use an umbrella in the rain, यानी छाता का उपयोग हम कब करते हैं यूज, तो हम करते हैं बरसात के दिनों में। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन आता है आपका आता है देखिए ग्यारहवा क्वेश्चन है ना, ये कौन सा क्वेश्चन था आपका, नवा है, तो आपका ये दसवां क्वेश्चन दिया गया है, where does where does an aeroplane fly, तो आपको देखिए यहाँ पे आपका हवाई जहाज कब आपका उड़, कहाँ पे उड़ता है, तो देखिए aeroplane fly in the sky, यानी आकाश में उड़ता है। इसके बाद आपको क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आपका दसवां हो गया, क्वेश्चन आपका ग्यारहवा लिखा है, तीन से पाँच वाक्यों में आपको यहाँ पे आंसर लिखना है। तो देखिए राइट फोर लाइंस एलिफेंट, तो एलिफेंट के बारे में आपको चार लाइन लिखना है। तो चलिए आपको यहाँ पे चार लाइन आपको बताते हैं। तो पहले देखिए आपको एलिफेंट के बारे में आपको जो पहला लाइन लिखना है, elephant is a wild animal, यानी आपका देखिए वाइल्ड यानी क्या होता है, आपका एक जंगली जानवर है, ठीक है। और इसके बाद देखिए इट हैज़ फोर लेग, उसके आपके चार पैर होते हैं। It has two big ears, और इसके दो बड़े बड़े कान भी होते हैं। इट हैज़ लॉन्ग ट्रंक, इसका एक बड़ा सूंड भी होता है। और it is it eats green leaves and grass, यानी पत्ते और देखिए घास खाता है, और इसके साथ केला भी तो खाता है, आप जानते हैं ना, तो आप लिख सकते हैं, लेकिन पाँच ही सेंटेंस बोला गया था, तो इसके लिए आपको मैं पाँच सेंटेंस बता दिया। इसके बाद देखिए बारहवां, write the three sentence for the given table. अब आपको अप्पू लिखा, देखिए Appu was going an elephant, ये वाक्य हो जाएगा। फिर इसके बाद सेकेंड वाक्य आपको Appu took out the market सामने। फिर तीसरे लाइन में आपको यहाँ पे अप्पू वाज हिज अम्ब्रेला, चौथे में अप्पू मेट एन आंट, आपको यहाँ पे इस प्रकार से आंसर बनाना है। लिख दीजिए, देखिए Appu was going to the market, Appu was an elephant, Appu met an ant, तो कर लीजिए। यहाँ पे देखिए आपको इस प्रकार से आपको हमने तीनों पार्ट के आंसर दे दिए हैं। तो मिलते हैं एक अगले वीडियो पर और उस वीडियो में एक बार फिर से गर्दा मचाएंगे। तो प्यारे रसगुल्लो, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।
अब अगर तुम लोगों को वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मारो, एम करते हैं दो लाख साठ हजार लाइक कंप्लीट तो वैसे ही नहीं होने, लेकिन बोलने में क्या जा रहा है, है ना। और अगर तुम लोग नए हो तो।